नमस्कार दोस्तों, मैं hitesh gupta स्वागत करता हूं आपका आपके अपने चैनल Marketing Fundas पे। दोस्तों आज हम आपको इस गूगल एड सीरीज में smart ads campaign बनाना सिखा रहे हैं। दोस्तों smart ads बहुत ही इजी वे है गूगल पे एड्स रन करने का। तो दोस्तों पे पर कॉल मतलब call ads हम आपको सिखा रहे हैं कि स्मार्ट और ईजीएस्ट वे से आप कैसे ये ऐड बना सकते हो, और इसके लिए कोई बहुत एक्सपर्टीज या बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। बस जो हम चीज़ें आपको इस वीडियो में बता रहे हैं उनको प्रैक्टिकली फॉलो कीजिए। बहुत ज़्यादा इसके अंदर आपको किसी की हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है, because इसके अंदर गूगल का अपना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मैकेनिज्म काम करता है जो आपके ऐड को खुद ही ऑप्टिमाइज करता है और बेहतर तरीके से आपको रिजल्ट्स ला के देता है कम कॉस्टिंग के अंदर। तो दोस्तों ये one of the most important ads में से एक है, हर इंडिविजुअल स्मॉल बिजनेस वाला खुद ही बना सकता है। तो दोस्तों हमारे चैनल पे गूगल, फेसबुक, लिंक्डइन, यूट्यूब और बहुत सारी सीरीज अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे आ चुकी हैं और नई-नई सीरीज आ रही हैं। तो लेटेस्ट कंटेंट है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल पाए और दोस्तों को बताइए ताकि वो भी अपने बिजनेस या करियर में इसका यूज कर पाए। तो दोस्तों चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और सीखते हैं।
तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि pay per call Google ads किस तरीके से आप बना सकते हो, कैसे आसान तरीका है, बहुत सिंपल स्टेप्स में है। कोई भी इंडिविजुअल बिजनेसमैन इंडिविजुअल लेवल पे इजीली खुद ही ऐड बना सकता है, तैयार कर सकता है और बहुत इकोनॉमिकल कॉस्ट में आप कॉल्स लीड्स जनरेट कर सकते हो। तो दोस्तों सीखते हैं। आप अपने Google Ads अकाउंट में जाइए और जब आप यहाँ पर न्यू कैंपेन बनाने के लिए क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो अपना गोल है, ऑब्जेक्टिव है, वो चुनना है। मान लीजिए हमने अपना ऑब्जेक्टिव लीड्स चुना, ठीक है, क्योंकि हमें कॉल्स चाहिए, लीड्स चाहिए अपने बिजनेस के लिए। और उसके बाद हम यहाँ पर reach your business goals with automated ads on Google across the web smart पे क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद देखिए कॉल टू योर बिजनेस, ठीक है, इस पे हम क्लिक करेंगे। अब हमारे बिजनेस के लिए कॉल्स आएंगी, कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, what business do you want to advertise, ठीक है, यहाँ पर आपका जो गूगल माई बिजनेस अकाउंट है वो आपका ऐड होगा। अगर नहीं है तो यहाँ से जाके आप अपना बिजनेस कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप जाओगे और अपना बिजनेस नेम और उसकी वेबसाइट वगैरह डालोगे, हो जाएगा। हम बैक चलते हैं, हमारा एडेड है, बहुत सिंपल है। और आपकी वेबसाइट होनी चाहिए सबसे पहली बात तो, ठीक है। जैसे ये हमारी वेबसाइट है, इसके अंदर हमारे अबाउट होम, अबाउट अस, ये सारी सर्विसेज वगैरह के पेज हैं, क्लाइंट्स, कॉन्टैक्टर्स। आपकी एक बिजनेस की वेबसाइट होनी चाहिए।
और बिजनेस की वेबसाइट है तो गूगल माई बिजनेस पे बहुत इजीली आप अपना बिजनेस रजिस्टर कर सकते हो। ये दोनों ना बेसिक चीज़ें हैं, वेबसाइट होना, गूगल, अगर आप गूगल्स के ऐड चला रहे हो या एसईओ कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो तो गूगल माई बिजनेस अकाउंट होना चाहिए, ठीक है। तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको हर जगह काम आएगी, लोकली भी काम आएगी। तो वो होने के बाद यहाँ पर वो आपका डिस्प्ले होगा या अपना बिजनेस यहाँ से ऐड कर सकते हो अगर अभी तक नहीं करा, पहली बार ऐड अकाउंट बनाया तो, जैसे मैंने आपको बताया अभी। और सीधा आप अपना कंटिन्यू करो, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर कंटिन्यू करोगे, ठीक है, ये अगले स्टेप पे हमें लेके जाएगा और यहाँ पर हम अपना बिजनेस ऑडियंस वगैरह सेलेक्ट करेंगे। अब देखो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि find new customers in the areas you serve, ठीक है, या सेटअप योर स्पेसिफिक एरियाज, ठीक है। तो यहाँ पर आपके हाथ में है, आपको स्पेसिफिक आपको जो एरिया करना है, लाइक में हमारा ऑफिस मान लीजिए प्रीत विहार है, तो अगर हमें प्रीत विहार के सराउंडिंग 25 किलोमीटर एरिया में टारगेट करना है तो हम यहाँ से वो डाल सकते हैं, नहीं तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से मैं स्पेसिफिकली भी डाल सकता हूँ। लाइक मैंने पूरा दिल्ली डाल दिया, ये देखो पूरा एरिया गुड़गांव डाल दिया, ऐसे मैं स्पेसिफिक एरियाज भी डाल सकता हूँ। ये हमारे ऊपर है हमें कैसे डालना है, जो हटाना है उनको हटा सकता हूँ, जो रखने हैं उनको मैं ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पर जाके मैं ऐड करता रहूँगा, ठीक है। बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है, ठीक है। अब नेक्स्ट करेंगे अपने एरियाज ऐड करने के बाद, जब हमने अपना एरिया ऑडियंस चुन लिया, ठीक है, बिजनेस और ऑडियंस हमने चुन लिया, अब हम अपना ऐड बनाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, ऐड अब हमें यहाँ पर क्रिएट करना है। तो यहाँ पर जो लैंग्वेज है दोस्तों, आपको इंग्लिश में बनाना है, हिंदी में बनाना है, ठीक है, तो वो आप अपने जो भी आपकी कंट्री की लैंग्वेज है आप उसको यहाँ पर कर सकते हो। हिंदी में करना है तो आप हिंदी पे क्लिक करोगे, मगर हिंदी में क्लिक करने के बाद एक बात का प्लीज़ ध्यान रखिएगा कि आपका जो ये कीवर्ड्स हैं, जो आपका ऐड है, ये सब चीज़ें भी हिंदी में हो तो ज़्यादा अच्छा है, बिकॉज गूगल फिर उन्हीं लोगों को ज़्यादा ऐड दिखाता है जो हिंदी वर्जन गूगल का यूज़ कर रहे होते हैं, हिंदी में टाइप करते हैं, बिकॉज वो लोग ज़्यादा रिलेट करते हैं और आ, उनको इन हिंदी में कंफर्टेबल होते हैं, ठीक है। तो वो हो गया। तो यहाँ पर अपनी लैंग्वेज चूज़ कर लो, हम इंग्लिश करेंगे। अब what is your business category, हमारे इंटरनेट मार्केटिंग सर्विसेज हैं तो हम ये चूज़ करेंगे ऑब्वियसली, या हम मीडिया मार्केटिंग एजेंसी भी चूज़ कर सकते हैं, एडवर्टाइजिंग एजेंसी भी, डिपेंड करता है कि हम क्या, और यहाँ नहीं है तो यहाँ पर हम अपना लिख के अपनी वो डाल सकते हैं जो भी हमारी सर्विसेज हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ क्या है, व्हाट स्पेसिफिक प्रोडक्ट और services do you want to promote. अब हम क्या प्रमोट करना चाहते हैं, social media services, SEO services, जो भी हम प्रमोट करना चाहते हैं, लाइक सर्च इंजन मार्केटिंग करना चाहते हैं, ठीक है, ऑनलाइन लीड जनरेशन करना चाहते हैं, ठीक है, पे पर क्लिक, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी सर्विसेज ऐड कर दो। अगर यहाँ पर नहीं है तो यहाँ से जाकर भी लाइक मैंने डाल दिया एसईओ सर्विस, ठीक है, एजेंसी, ठीक है, वहाँ नहीं है तो मैंने अपने हिसाब से टाइप कर दिया, अगली भी मैं टाइप कर सकता हूँ। तो इस तरीके से आप अपने प्रोडक्ट सर्विसेज यहाँ पर ऐड कर सकते हो। दोस्तों ये इतना सिंपल है, आप समझो जो हम नॉर्मल एड्स बनाते हैं, जो इतने सारे हमने आपको ऐड बनाने बताए, यहाँ पर क्या है, गूगल का अपना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम, वो आपकी वेबसाइट, आपने जो ब्रीफ यहाँ पर इंट्रो दी है, प्लस आपकी लोकल बिजनेस डायरेक्टरी, जहाँ आपकी इंफॉर्मेशन है, माय बिजनेस अकाउंट, वहाँ सबसे देख के, प्लस आप अपने यहाँ पर जो कैटेगरी सर्विसेज दे रहे हो, अपने आप ही चीज़ों को ऑप्टिमाइज करता है और वो लोग जो इससे रिलेटेड चीज़ें देखते हैं, ढूंढते हैं, इंटरेस्टेड है, उनको आपके एड्स दिखाता है। और काफ़ी इकोनॉमिकल, जैसे जैसे ऑप्टिमाइज होगा, इकोनॉमिकल कॉस्ट में, कम से कम कॉस्ट में आपको कॉल्स और leads आती हैं। तो ये बहुत ही इफेक्टिव है, कोई नॉर्मल बिजनेसमैन या इंडिविजुअल भी बना सकता है, कोई बड़ी एक्सपर्टीज या एजेंसी की ज़रूरत नहीं है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट करेंगे दोस्तों, तो जैसे हम यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे तो देखिए लेट्स राइट योर एड. अब हम यहाँ पर थोड़ा बहुत अपना ऐड बनाएंगे। वैसे तो ज़्यादातर चीज़ें हमारी वेबसाइट से उठा लेगा, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो हमारा ऐड ऑलरेडी इसने बना लिया है, मगर फिर भी यहाँ पर हमें कुछ चेंज करना है। लाइक मैं अपनी हेडिंग में डालना चाहता हूँ Digital Marketing एजेंसी, तो ये यहाँ पर शो कर रहा है। अब मैं यहाँ पर अगर दिल्ली करना चाहता हूँ तो मैंने दिल्ली कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने अपनी headline Delhi digital marketing agency Delhi कर दिया, क्योंकि मेरे को वो ये लिखना था। अफोर्डेबल इंटरनेट Marketing करना है, अफोर्डेबल Digital Marketing सर्विसेज जो भी करना है वो थर्टी करेक्टर्स के अंदर होना चाहिए। ऐसे आप अपनी हेडिंग्स थोड़ी यूनिक बनाओ, कीवर्ड थोड़े यूनिक बनाओ जो लोग ज़्यादातर सर्च करते हो। कीवर्ड प्लानर का भी यूज़ कर सकते हो, कीवर्ड प्लानर के ऊपर भी ट्यूटोरियल हमने दे रखा है, वहाँ से आपको पता लग जाएगा किस कीवर्ड से कितना ट्रैफिक आता है और सर्च करता है। यहाँ पर अच्छी सी डिस्क्रिप्शंस बनाइएगा। ये तो इसने अगर आप अपनी बनाना चाहो, कोई यूएसपी बताना चाहो, डिस्काउंट बताना चाहो, ऑफर बताना चाहो, अलग अलग पैकेजेस बताना चाहो, यहाँ पर आप बता सकते हो। नाइन्टी नाइन्टी एक सौ अस्सी टोटल मिला के दोनों डिस्क्रिप्शंस में आ जाएगा इधर, ठीक है। इन चीज़ों का ध्यान रखो। ये आपका एड्रेस वगैरह वैसे ऑलरेडी ले रहा है और यहाँ पर आपका जैसे कि हमने पहले ही ऐड कर दिया था, आपकी वेबसाइट वगैरह यहाँ पर ऐड हो चुकी है। एक और ऐड बनाना है, सीधा यहाँ पर क्लिक करो, एक और ऐड बनाओ। मल्टीपल एड्स बनाओगे ना जितने, जैसे ये तो हमने Digital Marketing सर्विसेज के लिए बना लिया, ये एसईओ के लिए बना लो, अगला ऐड बना लो आप क्या कहते हैं उसके लिए, क्या क्या कहते हैं सोशल मीडिया Marketing के लिए। तो जितनी भी आपकी दोस्तों सर्विसेज हैं, ठीक है, तो जितनी भी आपकी सर्विसेज हैं, आपको मैं अभी भी राय दे रहा हूँ उन सारी सर्विसेज के लिए प्लीज़ आप मल्टीपल एड्स बनाओ। मल्टीपल एड्स बनाओगे तो आपको बहुत बेनिफिट होगा, आपका एड्स भी कम कॉस्ट में ज़्यादा विजिबिलिटी लेकर आएगा और आपको एड में रेलिवेंस मिलेगी, क्योंकि ज़्यादा ऐड होंगे तो आपका एसईओ के लिए अलग, एसएमओ के लिए अलग, डिजिटल के लिए अलग, बस मेहनत चाहिए दोस्तों, इसके लिए थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, बट आपको रेलिवेंट ऑडियंस जो यूज़र सर्च करा उसको उससे रेलिवेंट अगर ऐड दिखेगा, ज़्यादा चांस हो जाएंगे ऐड पे क्लिक करने के, ठीक है। और जितनी ज़्यादा बार कस्टमर क्लिक करेगा, गूगल देखेगा यार इनके तो बंदा देख रहा है और ऐड पे क्लिक कर रहा है बिकॉज एड रेलिवेंट है, तो वो और दिखाना शुरू करेगा, कम कॉस्ट में भी दिखाना शुरू करेगा। इन बातों का ध्यान रखना आप, ठीक है। तो ये सब बनाने के बाद मल्टीपल एड्स, ये यहाँ पर इसको हमें बंद करना पड़ेगा, रिमूव करना पड़ेगा पहले, ठीक है। रिमूव करा ऐड, यहाँ पर जाएंगे, मैंने आपको डेमो के लिए दिखाया था इसलिए रिमूव कर रहा हूँ। तो ऐसे आप अपने मल्टीपल एड्स बनाओ, ज़्यादा से ज़्यादा एड्स बनाओ और इसको नेक्स्ट कर दो। जब आपके एड्स बन जाएंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपके वो सारे एड्स दिखाएगा, कैसे ऐड दिखेगा। आप भी एक ऐड है, आपके तीन चार ऐड होंगे तो वो दिखाएगा। यहाँ दिखाने के बाद आप अपना बिजनेस फ़ोन नंबर डालो जिस पर आपको दिखाना है। टर्न ऑन वेरीफाइड कॉल्स, अगर इसको टर्न करोगे तो आपका ये नंबर डायरेक्ट नहीं दिखेगा ऐड में, गूगल का वर्चुअल नंबर दिखेगा। अगर आप चाहते हो ये नंबर डायरेक्ट कस्टमर क्लिक करके कॉल करे तो आपको ये हटाना है, तो उसमें फिर आपको रिपोर्टिंग ट्रैकिंग नहीं मिल पाएगी। फॉरवर्डेड नंबर में रिपोर्टिंग ट्रैकिंग मिल जाती है। टोटल आपकी कॉल है, आपको अपना नंबर डायरेक्ट क्लिक करवाना है या फॉरवर्डिंग नंबर के थ्रू कराना है गूगल के, इसमें टाइम ड्यूरेशन सब चीज़ें आपको पता लगेंगी। तो दोस्तों ये चूज़ कर लीजिएगा आपको क्या करना है। नेक्स्ट करोगे तो अगले स्टेप पे आएंगे हम बजट एंड रिव्यू पे। यहाँ पर गूगल आपको खुद ही एक एस्टिमेट दे देता है कि अगर आप इतने रुपए मंथ में खर्च करोगे, इतने रुपए डेली, तो आपको इतने से इतने क्लिक आएंगे पर मंथ, ठीक है। इतने करोगे तो इतने, ये रिकमेंड भी कर रहा है और आपको बढ़ाना है बजट, घटाना है, वो यहाँ से आप एंटर योर ओन बजट कर सकते हो। बाकी जो भी करना है उसको करने के बाद नेक्स्ट करोगे। नेक्स्ट करने के बाद आप अपने पूरे कैंपेन को रिव्यू कर लो। देखो पूरा कैंपेन बन गया है, ठीक है। यहाँ पर आप देखो सारा ऐड वगैरह बन गया, बजट वगैरह आ गया हमारा, ये सब चीज़ आ गई। नेक्स्ट करेंगे, रिव्यू करने के बाद कुछ एडिट करना है तो अभी भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमने अब देखो यहाँ पर हमने हमने सारा कंटिन्यू करा। तो अब जब आपका ऐड चलने लगेगा दोस्तों तो यहाँ पर आपका सारी चीज़ें दिखनी शुरू हो जाएंगी। इंप्रेशंस कितने आ रहे हैं, क्लिक्स कितने आ रहे हैं, अमाउंट स्पेंड कितना है, ऐड वगैरह हर चीज़ आपको ए टू जेड दिखेगी यहाँ पर। और यहाँ पर सारा एनालिटिक्स वगैरह दिखेगा। तो दोस्तों देखो कितना ईजी था, कितना आसान था बनाना, और आपको वो भी तरीके बताएं जिससे आप अपने ऐड की कॉस्ट कम कर सको और बहुत ही इकोनॉमिकल रेट्स में ईजिली बना पाओ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। Thank you.
तो दोस्तों आज हमने जाना स्मार्ट एड्स, कॉल एड्स बनाना गूगल के ऊपर। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ आप हमें इसमें या फिर आपका कोई नया टॉपिक है उसके ऊपर आप जानना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में या आप हमें मेल आईडी पर बताइए, ताकि हम आपके लिए उसके ऊपर भी वीडियो फ्यूचर में बना के लाएं। दोस्तों अगर आपको हमारे चैनल से कुछ सीखने को मिल रहा है, अच्छा लग रहा है, तो प्लीज़ हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। हमें भी बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, बहुत अच्छा लगता है आप लोगों को हेल्प करना, और हमारा चैनल आप लोगों की वजह से ग्रो हो रहा है, प्रमोट हो रहा है। दोस्तों थैंक यू आप लोगों के प्यार के लिए, सपोर्ट के लिए। तो इसी तरीके से हमारे चैनल को प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। Thank you for watching Marketing Fundas.